प्रत्येक वर्ष चैत्र माह के शुक्ल पक्ष त्रयोदशी तिथि के दिन महावीर जयंती मनाई जाती है। इस विशेष दिन पर उनका जन्मोत्सव मनाया जाता है, जो इस साल 21 अप्रैल को मनाई जा रही है। आइए जानते हैं इस पर्व का महत्व।
जैन धर्म के जानकारों के अनुसार भगवान महावीर का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में बिहार के कुंडलपुर के राजघराने में तीस वर्ष की युवा आयु में उन्होंने राजसी ठाट बाट को त्याग कर संन्यास को अपना संसार बना लिया था। जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर भगवान महावीर के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाने वाला एक खास पर्व है। यह हर साल चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की तेरहवीं तिथि को मनाया जाता है। इस साल महावीर जयंती 21 अप्रैल को मनाई जा रही है। भगवान महावीर जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। उनका जन्म ईसा पूर्व पाँच सौ निन्यानवे वर्ष माना जाता है। उनके पिता राजा सिद्धार्थ और माता रानी त्रिशला थी और बचपन में उनका नाम वर्धमान था। जैन धर्म में तीर्थंकर का अभियान उन 24 दिव्य महापुरुषों से है जिन्होंने अपनी तपस्या से आत्मज्ञान को प्राप्त किया और अपनी इंद्रियों और भावनाओं पर पूरी तरह से विजय प्राप्त की। अपनी तपस्या के दौरान भगवान महावीर ने दिगंबर रहना स्वीकार कर लिया। दिगंबर मुनि आकाश को ही अपना वस्त्र मानते हैं, इसलिए वस्त्र धारण नहीं करते हैं। जैन मान्यता है कि वस्त्र विकारों को ढकने के लिए होते हैं और जो विकारों से परे हैं, ऐसे मुनि को वस्त्रों की क्या जरूरत है। भगवान महावीर के प्रारंभिक तीस वर्ष राजसी वैभव एवं विलास के दलदल में कमल के समान रहे। उसके बाद बारह वर्ष घनघोर जंगल में मंगल साधना और आत्म जागृति की आराधना में वे इतने लीन हो गए कि उनके शरीर के कपड़े गिरकर अलग होते गए। भगवान महावीर की बारह वर्ष की मौन तपस्या के बाद उन्हें केवल ज्ञान प्राप्त हुआ। केवल ज्ञान प्राप्त होने के बाद तीस वर्ष तक महावीर ने जन कल्याण हेतु चार तीर्थों, साधु, साध्वी, श्रावक, श्राविका की रचना की। भगवान महावीर का आत्मा धर्म जगत की प्रत्येक आत्मा के लिए समान था। उनका कहना था कि हम दूसरों के प्रति भी वही व्यवहार व विचार रखें जो हमें स्वयं को पसंद हो। यही उनका जियो और जीने दो का सिद्धांत है। उन्होंने न केवल इस जगत को मुक्ति का संदेश दिया, अपितु मुक्ति की सरल और सच्ची राह भी बताई। आत्मिक और शाश्वत सुख की प्राप्ति हेतु सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, अचौर्य और ब्रह्मचर्य जैसे पांच मूलभूत सिद्धांत भी बताए। इन सिद्धांतों को अपने जीवन में उतारकर महावीर जैन कहलाए। जैन से ही जैन बना है, अर्थात जो काम, तृष्णा, इंद्रिय व भेद जयी है वही जैन है। भगवान महावीर ने अपनी इंद्रियों को जीत लिया और जितेंद्र कहलाए। उन्होंने शरीर को कष्ट देने को ही हिंसा नहीं माना, बल्कि मन, वचन व कर्म से भी किसी को आहत करना उनकी दृष्टि से हिंसा ही है। ऐसे महान तीर्थंकर भगवान वर्धमान महावीर को INBCN की ओर से शत शत नमन।